हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड जैसे कि MP board, UP board, Delhi board, Rajasthan board, Bihar board जैसे बोर्ड्स के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज। और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम क्या करने वाले हैं, देखो हमारा पार्ट नौ चल रहा है जिसका नाम क्या है, गति एवं समय। मतलब कि हम गति और समय के बारे में इस पार्ट में पढ़ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, आज का टॉपिक क्या होगा हमारा? <coughs> आज का टॉपिक हमारा होने वाला है चाल मापना। हमने कई सारी चीजें इस चैप्टर में पढ़ ली, हमने मंद तीव्र जान लिया है ना, हमने दूरी मापना जान लिया, समय कैसे करें। अब हम आज क्या देखेंगे, आज हम जानेंगे कि चाल को कैसे मापा जाए। अच्छा, इससे पहले के जितने भी टॉपिक हैं अगर आपने अभी तक नहीं पढ़े हैं तो उनको आप पढ़ सकते हैं। साथ ही अगर आपने एक से लेकर के आठ चैप्टर तक में कोई चैप्टर नहीं पढ़ा है तो उसको भी आप कवर कर सकते हैं प्लेलिस्ट के माध्यम से, ठीक है। तो चलो भाई, अब हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक। लेकिन उससे पहले फटाफट से वीडियो को करना है लाइक और हाँ, अपने सभी दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलना है। ओके, <coughs> चलें टॉपिक की तरफ। चलो देखो, हमने दूरी और समय मापना सीखा है, है ना। हमने लास्ट वीडियोस में क्या सीख लिया कि दूरी को कैसे मापा जाए और समय को कैसे मापा जाए। हम किसी वस्तु की गति की गणना कर सकते हैं। अब हम क्या, जब हमने दूरी और समय मापना सीख लिया है तो हम किसी वस्तु की गति की गणना भी कर सकते हैं। अब हमें एक गतिविधि करके गति मापना सीखना चाहिए। अब हम एक गतिविधि देखते हैं और जानते हैं कि हम किस प्रकार से गति की गणना या गति को माप सकते हैं। तो देखो, अब आ जाती है हमारे पास क्रियाकलाप नंबर तीन। और क्रियाकलाप तीन में क्या कह रहे हैं कि चौक के चूर्ण अथवा चूने से फर्श पर एक सरल रेखा खींचिए, ठीक है, तथा अपने मित्र से कहिए कि वह इस रेखा से एक से दो मीटर दूर खड़ा हो। मतलब करना क्या है, देखो चित्र में आपको जमीन पे चौक से ऐसे एक लाइन खींच देनी है और अपने दोस्त से बोलना है कि वो उससे कितनी दूर, दो मीटर की दूरी दूरी पर खड़ा हो जाए।
अब मित्र से कहिए कि वह फर्श के अनुदिश इस सरल रेखा के लंबवत किसी गेंद को धीरे से लुढ़काए। अब वहां से उससे बोलिए कि वो क्या करे, एक बॉल को आगे की तरफ लुढ़काए, ठीक है। जिस क्षण गेंद सरल रेखा को पार करती है तथा जिस क्षण वह विराम में आती है, दोनों बार समय नोट कीजिए। अब क्या है, कौन सा समय, जब उसने इस रास्ते को क्या किया, जैसे क्रॉस किया, पार किया है ना गेंद ने सरल रेखा को, हमें उसका समय ले लेना है किस टाइम पे। फिर वो चलते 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 जब वो विराम की अवस्था में आ गई, मतलब कि रुक गई, तो उस समय का भी हमें समय नोट कर लेना है। गेंद विराम में आने में कितना समय लेती है, जिस बिंदु पर गेंद रेखा को पार करती है तथा जिस बिंदु पर वह विराम में आती है, इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी मापिए। अब भाई देखो, विराम में आने में उसे कितना समय लग जाता है, तो ये तो आप ही बता सकते हो। यहाँ से जब वो गतिशील हुई और विराम में आई तो उस, उसको कितना समय लगा। अब जब आप ये करोगे तो आपको पता चलेगा। हम अगर हम मान लें तो अगर मैंने एक बॉल को आगे किया तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः सेकंड, अगर मैं दो मीटर की दूरी पे हूँ, चलो मान लेती हूँ कि मैं दो मीटर की दूरी पे हूँ और मैं उसको आगे करती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार सेकंड में वो वहाँ पहुँच जाएगी, है ना, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अगर मान लो मैंने थोड़ा दम लगा के <laughs> कर दिया आगे, ओके। अब साथ ही क्या करना है आपको, जिस बिंदु पर वो विराम में आती है वहां तक और जहां रेखा है, इन दोनों के बीच की आपको दूरी भी मापनी है, ठीक है, ओके। आगे क्या बोल रहे हैं, इसे मापने के लिए आप किसी पैमाने अथवा मापक फीते का उपयोग कर सकते हैं। इस क्रियाकलाप को विभिन्न समूह बारी-बारी से दोहराएं तथा सभी मापों को सारणी में लिखिए। प्रत्येक समूह के पाठ्यांकों से गेंद की चाल परिकलित कीजिए। अब क्या करना है कि हमको दूरी माप लेनी है और ये जो है ये आपको ही नहीं करनी, ये आपका एक समूह के साथ करना है। तो हर एक एक बच्चा आएगा और वो बारी-बारी से इस क्रियाकलाप को दोहराएगा और सभी माप जो आती हैं, एक सारणी दी गई है, आप उस सारणी में भर सकते हैं। देखो भाई, ये क्रियाकलाप दी क्यों जाती है, ताकि आप ना चीज़ों को बहुत ही अच्छे प्रायोगिक वे में सीखो, है ना, प्रैक्टिकल वे में सीखो। ऐसे नहीं कि बस हमने पढ़ लिया काम खत्म, नहीं, हम करके भी देखें। और ये इतनी ईजी ईजी सी क्रियाकलाप दी हुई हैं कि इनको आप आराम से किसी भी फ्री पीरियड है, कोई ऐसा टाइम है, या फिर अगर देखिए आपके स्कूल में आपके टीचर जैसे नहीं पढ़ा रही तो आप अपने टीचर से परमिशन भी मांग सकते हैं कि हम ये क्रियाकलाप क्लास में करना चाहते हैं और उस टॉपिक को समझना चाहते हैं। आप सभी क्लास के बच्चे समूह में रहोगे, बढ़िया आराम से ऐसे क्रियाकलाप को कर सकते हो। लाइन एक आप क्या बना के, लाइन बना के, है ना, बॉल आप ले जा सकते हो, या स्कूल में से किसी टीचर से बोल सकते हो कि हमें बॉल उपलब्ध करा दी जाए ताकि हम इसको समझ लें। तो ये क्रियाकलाप आप आसानी से ये सारे कर सकते हो और क्या कर सकते हो, चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ सकते हो। और इनके जो सही पाठ्यांक आएंगे ना वो आप सारणी में नोट भी कर सकते हो। यहाँ तो मुझे क्या अनुमान लगा के बताना पड़ता है क्योंकि मैं यहाँ पर करके नहीं दिखा सकती अभी आपको, लेकिन आप ये चीज़ कर सकते हैं और सही जो आ, मतलब पाठ्यांक आएंगे, सही जो आएंगे प्रेक्षण आएंगे, उनको आप सारणी में लिख सकते हो। अब देखो ये आपको एक सारणी दी हुई है जिसमें दिया है कि गतिमान गेंद द्वारा चली गई दूरी तथा उसका लिया गया समय। तो यहाँ पर समूह का नाम आप मान लो अगर बहुत सारे बच्चे हो तो पांच समूह में बट जाओ ऐसे, है ना। अगर बीस चार चार बच्चे हो, बीस बच्चे हो, चार चार के समूह में पांच में बट जाओ आप लोग, ठीक है। एक समूह में चार बच्चा, एक समूह में चार, इस तरीके से। अब गेंद द्वारा चली गई दूरी मीटर में कितनी है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं कि चली गई दूरी कितनी होगी गेंद द्वारा, बारह मीटर, और लिया गया समय हम मान लेते हैं तीन सेकंड, ठीक है। बारह मीटर ज्यादा हो गया ना, <coughs> छह मीटर कर दें क्या, छह मीटर, ठीक है। लिया गया समय बढ़ जाएगा बेटा, मान लेते हैं बारह सेकंड, ठीक है, बारह सेकंड। तो चाल कितनी आ जाएगी उसकी, तो तय की गई दूरी बराबर कितना होता है, छह मीटर बराबर बारह, तो ये एक बटा दो और क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव पाँच मीटर पर सेकेंड। ये क्या आ जाएगी, चाल आ जाएगी। इसी तरह से अगर वो मान लो जा रही है किसी की आठ मीटर और समय ले लिया उसने कितना, सोलह सेकेंड, या मान लेते हैं अठारह सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आठ मीटर बटे अठारह और यहाँ पे आंसर आ जाएगा चार बटे नौ, ठीक है। और ज़्यादा इसे सॉल्व कर सकते हो तो ज़ीरो दशमलव कितना आ जाएगा, ठीक, ऐसे करते तो मैं यहाँ पे आगे ही चलते ही चला जाएगा, तो मैं पाँच लिख दे रही हूँ मीटर पर सेकेंड, इस तरीके से आ जाएगा। तो आप खुद निकाल सकते हो जितनी भी दूरी हो और जो भी उसके बीच में लिया गया समय हो वो उसके साथ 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 आप इसे कर सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से निकालना है, मैं बस तरीका बता रही थी। अब ये आप क्रियाकलाप करो और देखो कि किस तरह से क्या क्या आ सकता है। ओके, क्लियर है? चलो अब देखो जो उपग्रह होते हैं, उपग्रहों को पृथ्वी की कक्षा में प्रमोचित यानी कि छोड़ना छोड़ने वाले रॉकेट प्रायः आठ किलोमीटर पर सेकंड तक की चाल प्राप्त कर लेते हैं। अब उपग्रह जो होते हैं, देखो दो तरह के उपग्रह होते हैं ना, एक कौन से होते हैं, प्राकृतिक उपग्रह, और एक होते हैं मानव निर्मित, या फिर मैं लिख दे रही हूँ कृत्रिम, ठीक है। ये दो तरह के उपग्रह होते हैं।
उपग्रह मतलब सैटेलाइट्स, है ना। तो उपग्रह क्या होते हैं? सैटेलाइट होते हैं, नेचुरल होते हैं, मैन मेड होते हैं। तो भैया प्राकृतिक उपग्रह की बात करें तो क्या है, हमारे पास एक ही प्राकृतिक उपग्रह है जो कि क्या है, चंद्रमा, मून, ठीक है। और वहीं अगर हम कृत्रिम उपग्रह की बात करें तो वो क्या है, जो यहाँ से मानव के द्वारा बनाए गए हैं और उनको ऊपर भेजा गया है, ठीक है। तो कृत्रिम उपग्रह वो हो जाते हैं। इनमें कई सारे हैं, बहुत सारे के नाम आपको देखने को मिल जाएगा, सेट, पी सेट ऐसे करके, जी सेट ऐसे कर करके होते हैं, ठीक है। और इस तरह से आर्यभट्ट करके भी है, तो इस तरह से आपको मिल जाएंगे। अब देखो ये जो कृत्रिम उपग्रह हैं, क्या बोल रहे हैं कि ये जो उपग्रह है जब इन्हें पृथ्वी की कक्षा में भेजा जाता है, प्रमोचित किया जाता है, तो ये रॉकेट के साथ इनको भेजा जाता है। तो जो रॉकेट रहता है ना, इनके साथ जाता है, वो कहाँ तक की चाल प्राप्त कर लेता है, उसकी स्पीड कितनी हो जाती है, उसकी स्पीड 8 किलोमीटर पर सेकेंड हो जाती है। मतलब सोच रहे हो, एक सेकंड में वो 8 किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है, इतनी तेजी से चलता है वो। 8 किलोमीटर समझ आता है कितनी बड़ी दूरी होती है, और एक सेकंड के अंदर वो इतनी दूरी को तय कर लेता है। वहीं अगर हम बात करें इसके विपरीत कछुए की चाल की, तो कछुआ केवल 8 सेंटीमीटर पर सेकंड लगभग की चाल से चल सकता है। कछुआ इतना, हम कहते हैं ना कछुआ बहुत धीरे चलता है, कितना धीरे चलता है वो, एक सेकंड में सिर्फ 8 सेंटीमीटर ही आगे बढ़ता है। अब 8 सेंटीमीटर कैसे पता चलेगा, तो आपके पास जो स्केल होगा, आप अपने स्कूल अपने बॉक्स में, ज्योमेट्री बॉक्स में यूज करते हो ना स्केल लाइन खींचने के लिए, वो 15 सेंटीमीटर का स्केल होता है। अब 15 सेंटीमीटर का स्केल सिर्फ इतना बड़ा है, सोचो वो इतना भी नहीं चलता है, उसमें आप 8 सेंटीमीटर देख लो कहाँ पे, 8 सेंटीमीटर जिस जगह आ रहा है ना, बस वो उतना ही चलता है, कितना, 1 सेंटीमीटर एक सेकंड में। तो देखो कितना धीरे चल रहा है, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं वो बहुत धीरे। तो दोनों की देखो चाल बताई है, एक जिसकी बहुत ज्यादा है, एक जिसकी बहुत ही ज्यादा कम है, ठीक। सारणी में कुछ जीवों की चाल किलोमीटर पर आवर में दी गई है, आप स्वयं इनकी चाल को मीटर पर सेकंड में परिकलित कर सकते हैं। अब क्या दिया है देखो, इसके बाद हमको एक सारणी दी हुई है और उस सारणी में हमको जो जानवर है उनकी चाल किलोमीटर पर आवर में दी हुई है, मतलब किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई है। हमको किस में बदलनी है, हमें मीटर प्रति सेकंड में बदलनी है, ठीक है। तो देखो ये है हमारे पास सारणी जिसमें कुछ जंतुओं द्वारा प्राप्त की जा सकने वाली तीव्रतम चाल के बारे में बताया है। अब अगर हम बाज की बात करें, ठीक है, बाज एक पक्षी होता है ना, बाज की बात करें तो इसकी चाल जो होती है 320 किलोमीटर पर आवर, मतलब कि एक घंटे में कितने किलोमीटर, 320, ठीक है। तो इसको अगर हमें मीटर सेकंड में बदलना है तो देखो हमें पहले किलोमीटर को बदलना होगा किसमें, मीटर में, और आवर को बदलना होगा किसमें, सेकंड में। नहीं समझ आ रहा क्या, बोलते भी तो नहीं हो आप लोग कमेंट सेक्शन में, कुछ पता ही नहीं चलता है क्या हो रहा है। किलोमीटर को बदलेंगे भाई मीटर में, ठीक है, बराबर, इसको बदलेंगे मीटर में। और यहाँ पे आवर है, आवर मतलब कि घंटे, तो घंटों को बदलेंगे हम किसमें, सेकंड में। अब ये बताओ एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो होते हैं हजार मीटर। और वहीं अगर हम एक घंटे में बात करें तो कितने सेकंड हो जाएंगे, तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी है ना, एक मिनट में साठ सेकंड, साठ मिनट में साठ सेकंड, तो ये क्या साठ से साठ मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्सटी इंटू सिक्सटी। तो बस हम क्या करेंगे, किलोमीटर वाली यहाँ पे जो भी चीज़ दी हुई है उसमें ऊपर हजार का क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम किलोमीटर को किस में बदल रहे हैं, मीटर में बदल रहे हैं। तो हम इसको क्या करेंगे, हजार से गुणा कर देंगे, सिंपल। तो ये किस में बदल जाएगा, मीटर में। लेकिन नीचे वाली यूनिट को भी तो बदलना है, तो जब हम आवर को सेकंड में बदलेंगे, मतलब कि घंटों को सेकंड में बदलेंगे, तो हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी इंटू सिक्सटी से, ठीक है। देखो यहाँ पर करके दिखाया हुआ है तो कंफ्यूज होने वाली तो कोई बात ही नहीं है। ओके, देखो अब इन्होंने यहाँ पे किया हुआ है, हम इसे करें। देखो 320 था, गुणे किया किससे, हजार से। नीचे आपको क्या दिख रहा है, नीचे आपको 60 इंटू सिक्सटी दिखाई दे रहा है। इन्होंने इन्होंने जीरो से जीरो कैंसिल कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे बचा 10, यहाँ पे बचा 320, यहाँ पे बचा 6, यहाँ पे बचा 6। अब क्या आप इसको कैलकुलेशन कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। इसको कट कर लो, है ना। सिक्स फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, 30, यहाँ पे 20 बच जाएगा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, रुको मैं इधर करती हूँ, यहाँ पे बहुत गुचड़ गुचड़ हो जाएगा, ठीक है। 320 इंटू टेन बचा, और क्या बचा, सिक्स इंटू सिक्स, ठीक है। बाकी सब तो क्या हुआ, कट गया, जीरो से जीरो। अब यहाँ से सिक्स से हम इसे करेंगे तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ट्वेंटी बच जाएगा, ठीक है। सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फिर से टू बच जाएगा, और पॉइंट लगाएंगे, जीरो लेंगे, फिर थ्री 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 थ्री, ये मतलब डिजिट आती चली जाएगी। तो हम क्यों ना यहाँ पे फोर लिख लें, ठीक है। और देखें आंसर किसमें, डेसिमल में ही आएगा। फिर यहाँ पे देखो इनको करेंगे तो इसको क्या करो, टू से कर लो, टू फाइव ज़ा टेन, यहाँ पे थ्री, ठीक है। अब क्या हो रहा है, अभी भी नहीं हो पा रहा है, तो क्या करेंगे हम, एक काम करते हैं, इसको टेन ही रहने देते हैं और यहाँ पे सिक्स ही रहने देते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा इजी रहेगा। इसको और करो, ठीक है।
89 मीटर पर सेकेंड, ऐसा कुछ आंसर आएगा, या फिर डेसिमल में आगे कुछ आ जाएगा, ठीक है। आप लोग और अच्छे से कैलकुलेशन कर लेना यहाँ पे, ठीक। तो ऐसा कुछ आंसर निकल के आ जाएगा। नीचे नेक्स्ट वाला देखें तो देखो, नेक्स्ट वाला देखो, इसको कैसे जमाओगे, वन वन टू इंटू थाउजेंड, नीचे सिक्सटी इंटू सिक्सटी, फिर से सेम चीज होगी, जीरो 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 कैंसिल हो जाएंगे, बच क्या गए सिक्स सिक्स ट्वेल्व टेन, है ना। फिर से वही चीज बच गई। फिर से हम क्या कर लेंगे, फिर से हम यहाँ पर, अ, मल्टीप्लाई डिवीजन कर लेंगे, इसका भी आंसर यहाँ पे हमें मिल जाएगा। कैलकुलेशन करने बैठूंगी टाइम लग जाएगा, आप खुद भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये बोल रहे हैं, ये तो चीता की बताई, ब्लू फिश की है ना, तो ब्लू फिश जो है, ब्लू फिश उसकी 40 से 46 के बीच में है, तो इन्होंने एग्जैक्ट नहीं दिए क्या है, तो हम 40 से 46 में कुछ भी ले सकते हैं, जो नंबर हमको सही लग जाए। तो हम एक काम करते हैं, 46 ले लें, नहीं 42 ले लेते हैं, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। हम्म, ठीक है, यहाँ पे 60 इंटू सिक्सटी, फिर से वही 0 से 0 कैंसिल हो जाएंगे, ये 6 से 7 टाइम क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ भी थोड़ा सा सॉल्व कर लो तो ये कुछ आ जाएगा थर्टी फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। और इसे और सॉल्व कर लो, ऐसा कुछ आंसर आ जाएगा, ठीक। फिर उसके बाद नीचे दिया है 56, तो वही 56 इंटू दूसरे कलर से कर देती हूँ मैं, सेम कलर हो जाएंगे नहीं तो, 56 इंटू थाउजेंड, सिक्सटी इंटू सिक्सटी, जीरो से 0 कैंसिल कर लो, ठीक है। यहाँ पे ये निकाल लो, कोई यार इसको मैं साइड में लिखूं क्या, ठीक है।
और आगे सॉल्व कर सकते हो, इजी कर ही दिया है। देखो जहां डेसिमल में आंसर आएगा मेरी कैलकुलेशन बढ़ जाएगी, तो इसलिए मैं समय बचाने के लिए बस आपको इजी फॉर्म कर करके दे रही हूँ। यहाँ पे 19 ले लो भाई, ये सब डेसिमल वाले हैं, हैं ठीक है, क्योंकि डायरेक्टली डिवाइड नहीं हो रहे हैं। ये 6 और 19 नहीं होंगे, फिर हम ऐसे ही लिख लेंगे 19 into ten upon six into six, ठीक है। फिर से हम 6 से करेंगे, कोई डेसिमल में आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सिंप्लीफाई चाहे तो इसको कर लो, यहाँ पे ऐसे ले लो 19 इंटू फाइव सिक्स इंटू थ्री। अब इसके बाद आप कर सकते हो, ठीक है। इस इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, इन, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, उसके बाद आप डेसिमल में डिवाइड करके आंसर ले आओ, ठीक है। तो ये सारे आंसर कैसे दशमलव में आधे तो आएंगे, ठीक है, बहुत कम ही ऐसे होंगे जो पूरी तरह से सॉल्व हो जाएंगे। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो भाई, सारे इन सबके थोड़ी सी मैथ्स लगा के अपनी कैलकुलेशन करके सबके आंसर लेकर के आ सकते हो, ठीक। समझ आया कि कर कैसे रहे हैं? सिंपल सी चीज़ है, मैं क्लियर करके बताती हूँ पूरा। सिंपल सी चीज़ ये है कि बस हमको यहाँ पे जो भी नंबर दिए हैं, जैसे 112 दिया था, उसको हम सबको 1000 से गुणा करेंगे क्योंकि हम उसे बदल रहे हैं मीटर में, और नीचे हम 60 इंटू सिक्सटी से, अब देखो हम 3600 से भी कर सकते थे, लेकिन मतलब 3600 से भी कर सकते थे, लेकिन हम 60 इंटू सिक्सटी सिंपल करने के लिए कर रहे हैं। बस फिर 0 से 0 कैंसिल करके पूरी कैलकुलेशन को कर लेना है। बस हमें ये तो आना चाहिए ना कि हमें रखना क्या है, पुट क्या करनी है चीज़ें, तो ये करना तो हमने जान लिया ना कि इस नंबर का हमें करना क्या है। ओके, उसके बाद तो कर लोगे ना भाई। देखो साइंस पढ़ा रही हूँ, मैथ्स पढ़ाती तो अच्छे से कराती है ना, अभी तो हम क्या कर रहे हैं, साइंस कर रहे हैं, तो साइंस पे ही ध्यान दें। बाकी आप सबकी मैथ्स तो अच्छी होगी, कैलकुलेशन निकालना तो सब आता ही होगा, है ना। अगर नहीं बन रहा हो कैलकुलेशन निकालना तो बिल्कुल बता दो, मैं बिल्कुल आंसर के साथ आ जाऊंगी, आंसर निकाल के लेके आऊंगी, ठीक है। चले आगे। अरे यहाँ पे तो अभी और दिया हुआ है, घरेलू चूहा, घर में रहने वाला चूहा, उसकी भी दे दी, तो इलेवन इंटू लो भाई, कर लो कैलकुलेशन, आ गया क्या? इसको क्या सिंप्लीफाई कर ले हम, eleven into five six into three लिख दूं, और ये ऐसे लिख दूं क्या, फिफ्टी फाइव इंटू एटीन, ठीक है। अब क्या हम इसे सॉल्व कर सकते हैं या ऐसे ही लिख दो, नहीं सॉल्व कर रहे तो लो लिख दो ऐसे ही मीटर पर सेकेंड, ठीक है। नेक्स्ट चालीस दे दिया, forty into thousand, sixty into sixty, zero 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 cancel, इसके बाद इसके बाद निकाल लो भाई forty into five, six into three. फिर यहां से देखो, इसके बाद फिर से वही चीज आ जाएगी, फिर से वही बात हो गई, हम इसको कर लेंगे। <coughs> ये लो। इसके बाद चाहे तो इसको भी मीटर पर सेकंड लिख दो और चाहे तो इसे सॉल्व भी कर लो, ठीक है। भीम का एक कछुआ, मतलब कि एक बहुत बड़ा कछुआ, तो इसकी तो खुद ही इन्होंने डेसिमल में दे दी। अब क्या करोगे भाई, डेसिमल में आंसर आ जाए तो क्या करना होता है, तो डेसिमल में अगर आंसर आ जाए, क्वेश्चन आ जाए तो हमको डेसिमल को हटाना होता है, ठीक है। तो डेसिमल को जब हम हटाएंगे तो हम क्या करेंगे, हमको डेसिमल को हटाने के लिए यहाँ पर 27 को ऐसे ही लिखेंगे और दशमलव के बाद जितने भी नंबर हैं उतने ज़ीरो हम लगा लेंगे। क्लियर? ज़ीरो काटो, एक ज़ीरो दो ज़ीरो तीन ज़ीरो, एक ज़ीरो तो यहाँ भी बच गया। अब बस कर लो, यहाँ पे तीन से करोगे तो दो आएगा, यहाँ तीन से करोगे तो नौ आएगा, फिर तीन से करोगे यहाँ दो आएगा, फिर तीन से करोगे यहाँ तीन आएगा, ठीक है। ऊपर बच गया तीन, नीचे बच गया दस गुणा दो गुणा दो गुणा दो, ठीक है। यहाँ पर कर लो इसको, तो ये क्या आ जाएगा, तीन दो दस गुणा चार। क्या ये हो सकता है और ज़्यादा सॉल्व? तो वैसे तो हो सकता है निकालने जाएं तो, ठीक है। तो ये भी आंसर इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। कोई देखो चार से पहले उसको डिवाइड कर लो, जो भी आए उसमें, जो वैसे तो डेसिमल में ही आंसर आएगा, जो भी आए उसमें भी क्या करो एक और डेसिमल बढ़ा लो तो वो हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। आंसर तो वैसे ये आना था ये, अब इसमें और हम कर दें तो ज़ीरो दशमलव ज़ीरो सात पाँच, ठीक है। तो ऐसे मीटर पर सेकंड ला सकते हो। कुछ ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं होगी, ऐसा लग रहा है मैथ्स पढ़ रहे हैं बैठ के। ऐसे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो पाँच को भी करोगे, ठीक है। ठीक, दो ज़ीरो दो ज़ीरो हटाए, zero point five, sorry zero five है ना, into upon ten, six into six, और क्लियर कर लो तो सिर्फ पाँच ले लेंगे, पाँच दस सिक्स इंटू सिक्स इंटू टेन, ठीक है। टेन पहले वाले में भी टेन हम हटा लेते, टेन नहीं सॉरी बेटा हंड्रेड आएगा यहाँ पे, ठीक है। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो और कैंसिल हो गया, फाइव टू ज़ा टेन, यहाँ पे आंसर आ रहा है one upon six into six into two, तो कितना हो जाएगा, ठीक इतना। इसे और सॉल्व करोगे दशमलव में आएगा लगभग कुछ ज़ीरो दशमलव ज़ीरो करके कुछ आएगा, है ना। एक ज़ीरो लग जाएगा फिर, क्योंकि यहाँ पे हम ज़ीरो बढ़ाएंगे फिर ज़ीरो बढ़ाना पड़ेगा, फिर उसके बाद वन कुछ करके आंसर आएगा, तो ये आप निकाल सकते हो, ठीक है।
कैलकुलेटर की हेल्प ले लेना ना समझ आए तो, है ना। यहाँ पे इतना मैथ्स का वो नहीं है, निकाल सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अपनी कैलकुलेशन से ये तो बहुत ही अच्छा होगा। तो इस तरीके से आप निकाल लोगे। अब एक प्रश्न आता है कि जब लोलक वाली घड़ियां नहीं थी तब समय कैसे मापा जाता था। अब समय जो हमने मापा वहां पे फिर से एक बार बात यही आती है कि जब लोलक वाली घड़ियां नहीं थी तो क्या था, कैसे समय मापा जाता था, ठीक है। तो देखो आंसर कि जब लोलक वाली घड़ियां नहीं थी, प्रचलित नहीं थी, तब क्या होता था, संसार के विभिन्न भागों में समय मापने के लिए धूप घड़ी का प्रयोग करते थे, जल घड़ी का प्रयोग करते थे, रेत घड़ी जैसी युक्तियों का उपयोग किया जाता था, ठीक है। ये क्या है, ये टॉपिक बीच बीच में किताब में हमारे क्या हो रहा है, बार बार रिपीट पे आ रहा है, है ना। तो हमने पहले भी पढ़ लिया था लोलक वाली घड़ियों के बारे में, फिर हमने रेत घड़ी भी देखी थी, जल घड़ी भी देखी थी, और क्या देखी थी हमने, धूप घड़ी भी देखी थी। तो ये यहाँ पर फिर से एक बार ये बात निकल के आती है कि जब ये घड़ियां नहीं थी, क्योंकि समय मापा गया है ना, हमने बीच में क्या किया, समय मापा, तो ये फिर से बात निकल के आई, तो हमने ये बात यहाँ पे एक बार आपको फिर से याद दिला दी। चलो भाई आगे देखो, एक नोट दिया हुआ है कि सामान्यतः उपलब्ध घड़ियों द्वारा मापा जा सकने वाला सबसे कम समय अंतराल एक सेकंड है। अब देखो, अगर हम सबसे छोटे समय की बात करें तो हम हमेशा किसकी बात करते हैं, हम हमेशा सेकंड की बात करते हैं कि यार वो काम मिनट में भी नहीं सेकंड में हो जाएगा। हम कभी भी छोटे से छोटे माप को बताते हैं समय के तो हम सेकंड में बताते हैं। तथापि अब ऐसी विशिष्ट घड़ियां उपलब्ध हैं जो एक सेकंड से छोटे समय अंतरालों को माप सकती हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि सेकंड से भी छोटे माप होते हैं समय के, क्योंकि अब ऐसी कुछ घड़ियां आ गई हैं, ऐसी कुछ युक्तियां आ गई हैं जो क्या बताती हैं कि सेकंड से भी छोटा समय होता है, उस समय तक को वो माप सकती हैं, ठीक है। इनमें से कुछ घड़ियां एक सेकंड के दस लाखवें भाग, अब क्या है, अगर मैं किसी ये जो एक मीटर में, एक किलोमीटर में, अभी अपन ने क्या पढ़ा था, कितने मीटर होते हैं, हजार मीटर होते हैं। तो मतलब क्या हो रहा है कि एक किलोमीटर की मान लो कोई दूरी है और इस दूरी के आप हजार टुकड़े कर देते हो और इनके बीच की जो दूरियां होंगी यही एक मीटर होगा, ठीक है। तो ये कहलाता है ऐसा। तो सोचो कि एक सेकंड का जो समय होता है उस समय का जो दस लाखवा भाग है, कुछ घड़ियां वहां तक की चीज, वहां तक का समय भी माप लेती हैं। अब सोचो ना, कोई एक सेकंड का समय कितना ही बड़ा होता है यार, एक सेकंड हो गया, एक सेकंड है ना। इतने से भी समय के अंदर बहुत छोटे छोटे समय होते हैं और वो घड़ियां उसका दस लाखवा भाग, हजार नहीं, दस हजार नहीं, एक लाख नहीं, दस लाखवा भाग निकाल लेती हैं, ठीक है। और यहाँ तक कि एक अरबवें भाग तक के समय अंतराल माप सकती हैं। सोच रहे हो कितना कितना ज्यादा छोटा समय।
आपने माइक्रो सेकंड तथा नैनो सेकंड जैसे शब्द सुने होंगे। अब क्या होता है, सेकंड से छोटे समय की बात करें ना तो क्या आता है हमारे दिमाग में, एक आता है माइक्रो सेकंड, क्योंकि माइक्रो हम किसी भी छोटी चीज को बताने के लिए यूज करते हैं, तो क्योंकि नैनो सेकंड से भी छोटा है तो हम उसे माइक्रो सेकंड बोलते हैं, और जो सबसे छोटा होता है ना उसे हम नैनो कह के बोलते हैं, है ना। तो नैनो सेकंड जो है ना वो सबसे छोटा सेकंड होता है। तो पहले आएगा सेकंड के बाद माइक्रो सेकंड, और माइक्रो सेकंड के भी बाद जो सबसे छोटा समय होगा वो क्या होगा, नैनो सेकंड होगा। तो देखो एक माइक्रो सेकंड में अगर हम बात करें कि सेकंड का कितना पार्ट होता है, तो एक माइक्रो सेकंड के अंदर सेकंड का दस लाखवां भाग होता है। कौन सा भाग? दस लाखवां भाग, ten to the power six second, ठीक है। एक नैनो सेकंड सेकंड का एक अरबवा भाग होता है, और ये तो भाई उससे भी बढ़ चढ़ के हुआ, कौन से भाग पे आ गया, अरबवे भाग पे आ गया नैनो सेकंड। तो सोचो नैनो सेकंड कितना छोटा सा समय होता होगा। इतने छोटे समय अंतरालों को जो घड़ियां मापती हैं उनका उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए किया जाता है। अब इनका उपयोग कहाँ किया जा रहा है, तो देखो, तो इतने छोटे, इतना छोटा सा जो टाइम है ना, इसका प्रयोग कहाँ, जो वैज्ञानिक अनुसंधान होते हैं जहाँ छोटे से छोटे सेकंड की जरूरत होती है, ऐसे समय की माप ऐसी जगहों पर की जाती है, ठीक है। लेकिन हमको पता होना चाहिए कि सिर्फ सेकंड ही सबसे छोटी इकाई नहीं होती है, सेकंड से छोटा भाग भी कुछ होता है। क्लियर है सबको? पता चली ना, बड़ी रोचक सी बात है ना, अच्छी सी इंफॉर्मेशन थी ना ये। अब देखो, यदि किसी वस्तु की चाल ज्ञात हो तो दिए गए समय में उसके द्वारा चली गई दूरी ज्ञात की जा सकती है। अब अगर हमको किसी भी वस्तु की चाल पता है, स्पीड पता है, चाल पता है, तो हम उसका समय निकाल सकते हैं, हम उसकी दूरी भी निकाल सकते हैं। कैसे? देखो, अगर हमें चली गई दूरी निकालनी है तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। मतलब कि हम क्या लगाएंगे, हम लगाएंगे चली गई दूरी निकालने के लिए चाल गुणा समय, ठीक है। तो हमें क्या मिल जाएगी, हमें दूरी मिल जाएगी। अगर दी गई चाल से चलने वाली कोई वस्तु किसी दूरी को कितने समय में तय करेगी, ये भी ज्ञात कर सकते हैं। अब सिर्फ हम दूरी ही नहीं, चाल ही नहीं, ये भी निकाल सकते हैं कि समय कैसे निकालें, और ये सब मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था आपको। तो देखो, हम इस तरीके से निकाल सकते हैं कि दिया गया जो समय है उसे हम दूरी बटे चाल द्वारा निकाल सकते हैं, अगर हमें दूरी और चाल दोनों ही पता हो तो, ठीक है। ओके, चले आगे। चलो अब इसके बाद देखो हमारे पास क्या आ जाता है, इसके बाद अगर हम बात करें तो देखो अब हम जानेंगे स्पीडोमीटर और ओडोमीटर के बारे में। किसके बारे में? स्पीडोमीटर और ओडोमीटर के बारे में। तो देखो स्पीडोमीटर वाहन के डैशबोर्ड पर लगा एक उपकरण है। स्पीडोमीटर मतलब चाल को मापने के लिए कोई ऐसी युक्ति, क्योंकि देखो कुछ जगह पे क्या होता है, हम कैसे मापेंगे चाल को, तो हम स्पीडोमीटर और ओडोमीटर जैसी चीजों के से मापते हैं। अब स्पीडोमीटर क्या है, तो स्पीडोमीटर जो होता है वो वाहन के डैशबोर्ड पर लगा होता है, ठीक है, एक उपकरण होता है। और ये क्या करता है कि वाहन जब चलते हैं तो चलते समय उसकी गति को बताता है कि वो कितनी गति से चल रहे हैं। ये उपकरण हमें उस समय चल रहे वाहन की गति किलोमीटर प्रति घंटे में बताता है। अच्छा, इसके बताने का तरीका क्या है, ये हमें किलोमीटर प्रति घंटे की इस तरीके से इस चाल को बताता है। मिनट में नहीं बताता, सेकंड में नहीं बताता, मीटर में नहीं बताता, सेंटीमीटर में नहीं बताता, किलोमीटर में बताता है, साथ ही घंटे में बताता है, मतलब बड़ी बड़ी इकाई का प्रयोग कर रहा है, ठीक है। अब जैसे उदाहरण की बात करें तो स्कूटर या मोटरसाइकिल के ऊपर लगा हुआ उपकरणों का पैनल। अब आपके गाड़ियों के ऊपर, मोटरसाइकिल घर में है, ठीक है, उसके ऊपर स्कूटी है घर में, उसके ऊपर आपने देखा होगा कि क्या लगा रहता है, स्पीडोमीटर लगा रहता है, जिससे हमें पता चलता है कि हम कितनी स्पीड में गाड़ी चला रहे हैं, तो वो किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से बताता है। साथ ही देखो यहाँ पर स्पीडोमीटर की फोटो दी हुई है, आप देख सकते हो कुछ इस तरह से दिखता है स्पीडोमीटर, जिसमें हमको क्या रहती है, स्पीड दी रहती रहती है, ठीक है। इसके डायल ना अलग अलग तरह से आ सकते हैं, ऐसा फिक्स नहीं है कि इसका डायल ऐसा ही होगा, या अलग अलग तरह के डायल भी आ सकते हैं। चलें आगे, यहाँ तक क्लियर है। देखो उसी तरह कारों, बसों और अन्य वाहनों के डैश बोर्ड पर मीटर देखे जा सकते हैं। इसी तरह अलग अलग कार की बात कर लें, बस की बात करें, दूसरे कोई भी वाहन की बात कर लें, ट्रक की बात करें, मतलब जितने वाहन होते हैं, जितने चलते हैं, सब में अलग अलग तरह के ऐसे डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेंगे और उन डैशबोर्ड में आपको मीटर्स देखने को मिल जाएंगे। स्पीडोमीटर के अलावा वाहन में एक और उपकरण होता है जिसे ओडोमीटर कहा जाता है। अब देखो सिर्फ स्पीडोमीटर ही नहीं होता, स्पीडोमीटर के बारे में हमने जाना, सिर्फ स्पीडोमीटर ही नहीं होता जो वाहन के ऊपर लगा रहता है, उसके साथ साथ एक ओडोमीटर भी लगा रहता है। अब ये ओडोमीटर क्या होता है मैम, तो देखो एक उपकरण जिसका उपयोग वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापने के लिए किया जाता है उसे ओडोमीटर के रूप में जाना जाता है। तो ये क्या करता है, ये दूरी को मापता है। वो किसको माप रहा है, चाल को, गति को माप रहा है। और ये किसको माप रहा है, ये दूरी को माप रहा है कि इस गाड़ी ने कितनी दूरी तय कर ली है, है ना, ठीक है।
यहाँ पे ओडोमीटर की फोटो दिख रही है, ये जो होता है ना, ये होता है ओडोमीटर। ये जो खिड़की नुमा है ना, इसके अंदर लिखा रहता है कि कितनी डिस्टेंस चल ली गई है, मतलब 638 किलोमीटर हम कवर कर चुके हैं, ठीक है। और ये जो होता है ये स्पीड बताता है कि आप अगर ये कांटा यहाँ आ जाता है तो ये बताता है कि आप 80 की स्पीड पे हैं, ठीक है, ओके। आप यहाँ आ जाएंगे, जैसे आप अपनी स्पीड कम करेंगे तो 60 पे आ जाएगा। तो ये आपकी चाल बता रहा है और यहाँ पे दूरी या फिर यहाँ पे पूरी कुल दूरी आपको देखने को मिलेगी, ओडोमीटर बताता है। ये उपकरण किलोमीटर को मापता है। आमतौर पर स्पीडोमीटर डायल के भीतर किलोमीटर, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, के प्रतीक के साथ एक छोटी आयताकार खिड़की ओडोमीटर रीडिंग देती है। तो देखो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ये क्या देती है, स्पीडोमीटर होता है, और ये जो खिड़कियां छोटी छोटी बनी हुई हैं ये क्या होती हैं, ओडोमीटर होती हैं, जो दूरियां बताती है भाई, ठीक है। यहाँ पे देखो कार का दिया हुआ है, ये कार का डैशबोर्ड दिया हुआ है पूरा, इसको जूम करके यहाँ पे दिखाया है। ये देखो 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 किलोमीटर पर आवर है ना। तो ये हमको स्पीड चाल दी हुई है और ये बीच में हमको किलोमीटर दूरी में दिया हुआ है। तो ये इसका क्या है, स्पीडोमीटर। और अगर हम इसकी बात करें तो ये क्या है, ओडोमीटर। ओके, क्लियर है, चलें आगे। चलो देखो, खेलों में जिन समय मापने की युक्तियों का उपयोग होता है वे सेकंड के दसवें अथवा सौवें भाग तक के समय अंतराल माप सकती हैं। अब खेल जब चलते हैं, कोई गेम जब चलता है, तो उस समय जो समय मापने की युक्ति प्रयोग की जाती है ना, उसमें जो सेकंड होता है उसका दसवां और सौवां भाग तक मापा जाता है। लाखवें तक, दस लाखवें, अरबवें तक नहीं जाते, माइक्रो नैनो तक, लेकिन वो सेकंड से छोटे जो दसवां भाग होता है, सौवां भाग होता है, वहां तक के समय अंतराल को माप सकते हैं, ऐसी युक्तियां रखते हैं। इसके विपरीत ऐतिहासिक घटनाओं के समयों को शताब्दियों अथवा सहस्त्राब्दियों में व्यक्त किया जाता है। अब जो ऐतिहासिक घटनाएं मतलब आज से कई साल पहले तक हो गई हैं, अब उनको बोलने के लिए हम क्या क्या प्रयोग करेंगे? तो देखो बेटा, जब 10 साल का समय बीत जाता है ना, तो हम देखा होगा उसको हम दशक कहते हैं, ठीक है। जब 10 साल का समय बीत जाएगा तो हम उसे क्या कहेंगे, दशक, दशक कहेंगे। अगर 100 साल का समय बीत जाएगा तो हम उसे क्या कहते हैं, उसे हम शताब्दी कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है ना शताब्दी, तो 100, 200, 300 साल है तो शताब्दियों में आता ही है। और सहस्त्राब्दियों मतलब हजारों साल निकल गए, बहुत सारी शताब्दियां निकल गई, बहुत सारे सौ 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 वाले साल निकल गए, तो हजारों सालों पहले की बात अगर करेंगे तो हम उसे सहस्त्राब्दियों में गिनेंगे, ठीक है।
अब अगर हम तारे और ग्रहों की आयु की बात करें, जैसे हम अपनी आयु बताते हैं ना कि हम इतने साल के हो गए, हम इतने साल के हो गए, अगर हम तारे जो हैं, ग्रह जो हैं, जो बहुत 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 पुराने हैं, उनकी आयु को हम प्रायः किसमें, अरबों वर्षों में व्यक्त करते हैं। और हम हमेशा जैसे सूर्य की आप आयु की बात करोगे तो पता नहीं कितने अरब वर्ष निकल के आएगी। क्यों? क्योंकि ये जो है बहुत ज़्यादा पुराने हैं, ठीक है। तो चाल मापना सीखा, समय मापना सीखा, किस चीज़ को कैसे बताएंगे, चाल मापने की युक्तियां क्या-क्या हैं, ये सारी चीज़ें की हमने आज यहाँ पर बात कर ली है। और इसी के साथ क्या हो जाता है, इसी के साथ ये वाला हमारा टॉपिक यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। इसके बाद हम अपना इस पार्ट का लास्ट टॉपिक करने वाले हैं। तो अगर आप अभी तक बने हुए हो तो बेटा आगे तक भी बने रहना, क्योंकि इसके बाद तो हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक ही होने वाला है। यहाँ तक पढ़ लेने के बाद लास्ट टॉपिक को छोड़ देना बहुत ही बड़ी क्या होगी, बेवकूफ़ी होगी कि हम अपने लास्ट टॉपिक को छोड़ दे रहे हैं, है ना। तो आगे क्या करेंगे, हम लास्ट टॉपिक करेंगे। यहाँ तक सबको समझ आया है अच्छे से, किसी को किसी भी तरह का कोई डाउट हो तो आप नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो को देखेंगे। तो आगे आने वाले सभी वीडियो के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हो तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ हमारे पास है आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज, जैसे कि स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। बात करें CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी भी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता, क्योंकि ये सभी टॉप कोर्सेज आपको उपलब्ध कराए जाते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।